जय हिंद मित्रों, जैसा कि आपको पता है कि आज एक नवंबर से यूपीटेट के फार्म लिए जा रहे हैं और 22 दिसंबर को यूपीटेट की परीक्षा है। तो हमारे पास 50 दिन का समय है और अगर आप यूपीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि एक कोई ऐसी रणनीति हो जिसमें 50 दिन में हमें इस परीक्षा में अच्छे अंक ला सके जिस रणनीति के तहत। ठीक है, हम अब तक पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, पढ़े हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है जिन्होंने तैयारी की है, जिन्होंने तैयारी नहीं की है तो उन्हें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। पहले तो सकारात्मक सोचना चाहिए, सोच रखनी चाहिए। यूपी टेट कोई बहुत कठिन परीक्षा नहीं होती है जिसे आप पचास दिन में कवर नहीं कर सकते हैं। सीटेट होता है, मानते हैं। सीटेट और यूपी टेट में दोनों में एक अंतर ये है कि यूपी टेट में तथ्यात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं कि ऐसे मान लीजिए किसी सिद्धांत के जनक कौन है या इसका प्रतिपादक कौन है, इस तरह से। जबकि सी टेट में इनका प्रयोगात्मक पूछा जाता है, समझिए विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं या इस तरह से पूछे जाते हैं कि आप किसी कक्षा में पढ़ा रहे हैं तो अपने विद्यार्थियों के साथ उन सिद्धांतों को कैसे प्रयोग करेंगे, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप सी टेट का आंसर तभी दे पाएंगे जब आपको पूरा कंटेंट क्लियर है। जबकि यूपी टेट में आप सीधे तथ्यात्मक पढ़ करके भी अच्छे अंक ला सकते हैं तथ्यात्मक तैयारी करके। लेकिन सुनने में आ रहा है कि इस वर्ष से यूपी टेट का कुछ प्रश्नों का स्तर चेंज हो रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता बहुत बड़ा चेंज होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि पहले इतना कठिन नहीं रहेगा, वो सॉरी पहले इतना सरल नहीं रहेगा। पहले पेपर बहुत सरल आते थे तो हो सकता है थोड़ा सा स्तर बढ़ाएं, लेकिन सीटेट इतना कठिन नहीं हुआ, ये मुझे लगता है, ऐसा अनुभव होता है। मैं अपने अनुभव के आधार पर ये चीज़ कह रहा हूँ। एकदम कठिन कर देंगे तो यूपी में रिजल्ट फिर एक दो परसेंट पे आ जाएगा अगर सीटेट जैसा कठिन कर देते हैं तो। तो आप तथ्यात्मक तैयारी करें, पुराने पेपर जितने भी हैं उन्हें सॉल्व करें। देखिए, हम अपने चैनल के माध्यम से यूपी टेट के जितने भी यूनिट हैं, यूपी टेट सिलेबस के अनुसार जितनी भी यूनिट हैं, बाल विकास, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, पर्यावरण, जो भी हैं, उन सबके महत्वपूर्ण प्रश्न देंगे। और वो इसलिए देंगे कि जो बच्चे गरीब हैं, जो कोचिंग नहीं कर सकते हैं, जो अधिक खर्चा नहीं कर सकते हैं, वो बड़े आराम से यहाँ से, या जिनके पास समय की कमी है, जो इधर उधर नहीं जा सकते हैं, वो लोग हमारे चैनल से तैयारी कर सकते हैं। मैं बता दूं, मैं अपने अनुभव के आधार पर दे रहा हूँ ये प्रश्न। मैं खुद तीन बार सीटेट, तीन बार यूपीटेट जूनियर जूनियर दोनों, और एक बार यूपीटेट प्राइमरी और एक बार बिहार टेट क्वालिफाई हूँ। तो मैं अपने अनुभव के आधार पर चाहता हूँ कि जो बच्चे यूपीटेट की तैयारी कर रहे हैं उनकी कुछ हेल्प करूँ। और आप लोगों का भी ये बनेगा कि पचास दिन तक पूरा जी जान से लग जाइए फार्म भरने के बाद। ऐसा नहीं फार्म भर के भूल जाएं, अब भूलना नहीं है, क्योंकि ये परीक्षा बहुत महत्वपूर्ण होगी आपके लिए, क्योंकि अब तक सिर्फ क्वालिफाइंग होता था और अब इस परीक्षा के एक बट्टे चार अंक अगले समय से अध्यापक पर जो भर्ती होगी उसकी फाइनल मेरिट में जुड़ेंगे। तो इसलिए आप मेहनत करिए और कम से कम एक सौ बीस, अगर एक सौ बीस नहीं ला ला सकते हैं तो सौ से ऊपर अंक लाने की कोशिश करिए। पेपर का सिलेबस जो आपके लिए होगा, प्रश्न का स्तर जो आपके लिए होगा वही दूसरे के लिए होगा। तो इस झंझट मत पड़िए कि प्रश्न का स्तर क्या रहेगा, सिलेबस से होगा और जो आपके लिए होगा वही दूसरे के लिए होगा। तो इस झंझट मत पड़िए और अपनी तैयारी करिए। मैं जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं अपने अनुभव के आधार पर, बाल मनोविज्ञान के, हिंदी के, इंग्लिश के, पर्यावरण के या गणित के, जो विज्ञान के, तो जब तक परीक्षा होगी कोशिश करूंगा उसे दस दिन पहले तक वीडियो के माध्यम से आपको दे दिए जाएंगे। और आप अगर दो तीन तीन बार वीडियो के माध्यम से देख लेते हैं तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप बड़े आराम से नब्बे से ज़्यादा अंक इन वीडियो के आधार पर ही ला सकते हैं, क्योंकि बार-बार एक ही तरह के प्रश्न रिपीट होते रहते हैं। और भले प्रश्न पत्र या पेपर का या प्रश्न का स्टैंडर्ड बदला जाएगा, लेकिन इतना नहीं बदला जाएगा कि पुराना जो इम्पोर्टेंट है उसे नज़रअंदाज किया जा सके। तो एक बार मेरी आप सभी को शुभकामनाएं कि आप अच्छे अंक लाएं और आगे टीचर बन करके देश के बच्चों का भविष्य संभालें, देश का भविष्य संभालें और अच्छी तैयारी करें। धन्यवाद।